Hello traders, welcome back to my channel. चलो देख लेते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी में क्या व्यूज बन रहे हैं और कौन कौन से स्टॉक्स हम यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो कि निफ्टी का चार्ट लगा हुआ है, ये डेली टाइम फ्रेम का चार्ट है और डेली टाइम फ्रेम में हमने जो यहाँ पर ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके रखी है वो यहाँ पर बहुत ही अच्छे से इंट्राडे में काम कर रही है और प्राइस इसको बहुत ही अच्छे से रिस्पेक्ट कर रहा है। सिंपली हमने यहाँ पर लोज को कनेक्ट किया है और अभी का प्राइस एक्शन अगर आप यहाँ पर देखोगे तो प्राइस ने ऑलरेडी इसका ब्रेकडाउन कर दिया है और प्राइस इसी के आसपास ट्रेड कर रहा है। प्लस यहाँ पर हमने और भी कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स ड्रॉ करके रखे। हमने यहाँ पर फिबोनाची के थ्रू प्रॉफिट बुकिंग के लेवल्स ड्रॉ करके रखे। हमने क्या किया, ये जो यहाँ पर डाउन साइड में इंपल्स मूव लगा था इसको हमने टॉप से लेके बॉटम तक फिबोनाची एक्सटेंशन का टूल लगा दिया है और ये 1.272 आप देख सकते हो कि प्राइस ने इसका ब्रेकआउट किया, रीटेस्ट किया और अभी प्राइस 1.618 की तरफ बढ़ रहा है। बट उसके बीच में ये जो आप ब्लू कलर की डॉटेड लाइन देख रहे हो ये मेरे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस होने वाला है। अब ये ब्लू कलर की लाइन इतना इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस क्यों है? क्योंकि ये ईयरली मार्केट प्रोफाइल का लेवल है। मुझे पता है कि बहुत दिनों से मैं मार्केट प्रोफाइल का वीडियो पोस्ट करूंगा ऐसा बोल रहा हूं, बट मार्केट प्रोफाइल के ऊपर कोई भी वीडियोस नहीं आ रहे क्योंकि एक प्रॉपर वीडियो सीरीज में मार्केट प्रोफाइल के ऊपर लाने वाला हूं, जल्दी लाऊंगा, बट कब पोस्ट करूंगा वो पता नहीं है क्योंकि उसके ऊपर मुझे पूरा पीपीटी बनाना पड़ेगा और प्रॉपर हर एक सेटअप के लिए एक्सप्लेनेशन के लिए मुझे यहाँ पर एग्जाम्पल्स फाइंड करने पड़ेंगे, तो थोड़ा सा टाइम लगेगा, बट मैं जल्दी पोस्ट कर दूंगा। अभी सिंपल वही market profile, important market profile का लेवल है जहां पर से मार्केट अभी रिजेक्ट हो रहा है और वही अगर ब्रेकआउट हो जाएगा तो डायरेक्टली टारगेट हमारा होने वाला है 1.618 का। और अभी फिलहाल इस वाले ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हो चुका है, फिर भी मैंने ये यहाँ पर हमारे चार्ट के ऊपर रखी है क्योंकि इसके थ्रू हमें बहुत ही अच्छे ट्रेड्स कल मिल सकते हैं। अभी सिंपल हम यहाँ पर से 15 मिनट टाइम फ्रेम में चलने वाले और अगर आप यहाँ पर देखोगे तो सिंपल सिंपल हमने कल क्या डिस्कशन किया था कि अगर इस वाले ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन होता है, रीटेस्ट होता है, तो 5 मिनट टाइम फ्रेम में हम यहाँ पर से शॉर्टिंग के ट्रेड्स ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर बहुत ही अच्छा ट्रेड लिया और ये फर्स्ट टारगेट आपको बताया था, ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट होगा वो भी बताया था। अगर ये ब्रेकडाउन करना है ना तो इसके नीचे हम बड़े टारगेट्स प्लान कर सकते हैं, बट प्राइस ने यहीं पर सपोर्ट लिया और अगर आप यहाँ पर देखोगे तो प्राइस ने रीटेस्ट किया, अगेन प्राइस ने रीटेस्ट किया और एक इंपल्स मूव दिखाकर प्राइस अभी हमारे मार्केट प्रोफाइल के आसपास ट्रेड कर रहा है। अभी यहाँ पर से ट्रेड प्लान एकदम सिंपल हो चुका है, आपको भी पता होगा हम लॉन्ग कब जाने वाले, जब ये मार्केट प्रोफाइल का लेवल अपसाइड में ब्रेकआउट करेगा, रीटेस्ट करेगा, इस लेवल के ऊपर मैं लॉन्ग जाने का ट्राई करूंगा और इस लेवल के ऊपर मुझे स्ट्रेंथ दिखनी चाहिए 15 मिनट टाइम फ्रेम में, तभी मैं लूंगा, अदरवाइज 5 मिनट टाइम फ्रेम में यहाँ पर ट्रैप्स हो सकते क्योंकि ये बहुत ही important yearly market profile level है, इसी वजह से ये एक इंपॉर्टेंट लेवल होने वाला है। अभी सिंपल शॉर्ट हम कब करेंगे? जब ये ट्रेंड लाइन का डाउन साइड में ब्रेकडाउन होगा, कोई भी पुल बैक देखकर हम यहाँ पर से शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी ले सकते हैं। अगेन वो ही हमारा स्ट्रक्चरल लेवल इंपॉर्टेंट सपोर्ट होने वाला है। अगर ये ब्रेकडाउन कर रहा है तो इसके नीचे बहुत ही अच्छे शॉर्टिंग के ट्रेड्स हमारे लिए यहाँ पर बन सकते हैं। ठीक है, तो यही क्लियर क्लियर analysis बन रहा है निफ्टी में। अभी यहाँ पर से बैंक निफ्टी के ऊपर बात कर लेते हैं। बैंक निफ्टी भी अपने इंपॉर्टेंट प्रॉफिट बुकिंग लेवल पे अटक चुका है। सिंपल इस वाले डाउनफॉल को हमने फिबोनाची एक्सटेंशन का टूल लगाया था 1.272 पे हमने प्रॉफिट बुकिंग देखा और अभी 1.618 पर भी हम प्रॉफिट बुकिंग देख रहे हैं और यहाँ पर प्राइस कंसोलिडेट कर रहा है और कंसोलिडेट करते करते 15 मिनट टाइम फ्रेम में प्राइस यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न बना रहा है। अभी सिंपली मैं आपको बोलना चाहूंगा, निफ्टी में बहुत ही अच्छा सेटअप आपको बताया। बैंक निफ्टी में मुझे यहाँ पर कोई भी अच्छा सेटअप नहीं दिख रहा है। यस, आप यहाँ पर रेजिस्टेंस पे सेल एंड सपोर्ट पे बाय कर सकते हैं, बट वो मेरे लिए यहाँ पर इतना अच्छे से काम नहीं करता। अगर ये ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन कर रहा है ना, तो इस लेवल के ऊपर हम बहुत ही अच्छे ट्रेड्स ले सकते हैं। और इंपॉर्टेंट लेवल जो 43,600 का लेवल है हमारा 1.618 का, अगर प्राइस इसका ब्रेकआउट कर रहा है ना तो ऑब्वियसली यहाँ पर से हमें बहुत ही अच्छी अपसाइड में रैली देखने को मिल सकती है। तो ये कुछ ट्रेड है बैंक निफ्टी में हम वो ट्रेड कर सकते हैं। अदरवाइज मैं तो कहूँगा कि यहाँ पर वोलेटिलिटी में अवॉइड कीजिए। अदरवाइज फाइव मिनट टाइम फ्रेम में आपको क्या करना पड़ेगा, जैसे प्राइस यहाँ पर रेजिस्टेंस पे जाएगा, यहाँ पर आपको कोई वेज पैटर्न ढूंढना पड़ेगा, उसको यहाँ पर सेल करना पड़ेगा, ट्रेड करना पड़ेगा। तो कुछ इस तरीके से आप ट्रेड कर सकते हो, बट मैं यहाँ पर अवॉइड कर रहा हूँ। मेजर लेवल जब ब्रेक हो गए तभी मैं यहाँ पर बैंक निफ्टी में ट्रेड करने वाला हूँ। अभी बात कर लेते हैं स्टॉक्स के ऊपर। स्टॉक्स बहुत दिन हो गए मैं आपके साथ में शेयर नहीं कर रहा था क्योंकि कुछ अच्छे सेटअप्स नहीं बन रहे थे, बट अभी हम मेरे वॉच लिस्ट में बहुत ही अच्छे सेटअप्स यहाँ पर बन रहे, वही आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। फर्स्ट स्टॉक है आईटीसी। आईटीसी अपने ऑल टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा है, बहुत ही अच्छे से यहाँ पर अभी रुका है। अभी सिंपल अगर आप यहाँ पर देखोगे तो वही हम प्रॉफिट बुकिंग के लेवल्स ड्रॉ करने वाले। ये मंथली टाइम फ्रेम में और मंथली टाइम फ्रेम में टॉप से लेके बॉटम तक प्रीवियस करेक्शन को फिबोनाची एक्सटेंशन का टूल लगाने वाला हूँ। और अगर आप यहाँ पर देखोगे जब प्राइस यहाँ पर से ब्रेकआउट किया हुआ था तभी मैंने इंस्टाग्राम पे ये 1.272 का टारगेट अपडेट कर दिया था। मैंने बोला था कि आप यहाँ पर अपने पार्शियल प्रॉफिट्स बुक कर सकते हो। अभी सिंपल मैं यहाँ पर से क्या एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, थोड़ा सा यहाँ पर से दो कैंडल्स का प्रॉफिट, दो तीन कैंडल्स का प्रॉफिट बुकिंग में यहाँ पर से एक्सपेक्ट कर रहा हूँ मंथली टाइम फ्रेम में। इसी वजह से डेली टाइम फ्रेम में इंट्राडे में हमें बहुत ही अच्छे शॉर्टिंग के ट्रेड्स यहाँ पर बन सकते हैं। इंपॉर्टेंट प्रॉफिट बुकिंग के लेवल पे स्टॉक अभी आ चुका है। अभी सिंपल यहाँ पर से अगर हम 15 मिनट तो हम नहीं चलेंगे तो अगर आप यहाँ पर देखोगे तो ये हमारा 1.272 का लेवल है। मंथली से डायरेक्ट हम 15 मिनट में आ गए, पर हमें यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है। मैं आपको जो लेवल बोल रहा हूँ उसी पे हमें यहाँ पर काम करना है। सिंपल अगर आप यहाँ पर देखोगे तो प्राइस ने ऑलरेडी यहाँ पर एक रिवर्सल साइन बना दिया है। यहाँ पर एक शोल्डर बना, हेड बना और प्राइस यहाँ पर एक शोल्डर बना रहा है। अभी सिंपल आप क्या कर सकते हो, ये लो मार्क कर सकते हो। ये अगर ब्रेकडाउन हो रहा है तो ऑब्वियसली हम यहाँ पर से शॉर्टिंग के ट्रेड्स ले सकते हैं। एक प्रॉफिट बुकिंग आईटीसी में हमें देखने को मिल सकता है। अदरवाइज आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये काइंड ऑफ हम कह सकते हैं कि ट्रायंगल पैटर्न बन रहा है, इसको भी आप ट्रेड कर सकते हो। पर आप ट्राई कीजिएगा कि डाउन साइड में ट्रेड करें, बट डाउन साइड के लेवल्स ब्रेकडाउन होने के बाद में। ये फर्स्ट स्टॉक है हमारा। सेकंड स्टॉक है कोटक बैंक। कोटक बैंक में डेली टाइम फ्रेम में बहुत ही इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस पे आ चुका है। अगर आप यहाँ पर देखोगे मार्केट ने यहाँ पर से रिजेक्शन लिया था, रिजेक्शन लिया था, रिजेक्शन लिया था और अभी प्राइस यहाँ पर कंसोलिडेट कर रहा है। अभी सिंपल हम यहाँ पर भी ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन दोनों को भी ट्रेड करेंगे। डाउन साइड के भी एक यहाँ पर सपोर्ट वाली ट्रेंड लाइन है, अप साइड में हमारा रेजिस्टेंस है। अगर ये रेजिस्टेंस का अप साइड में ब्रेकआउट हो रहा है तो इसके ऊपर मैं लॉन्ग लेना चाहूंगा, डाउन साइड में हम यहाँ पर शॉर्ट कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल सेटअप है, ठीक है। तो यही दो स्टॉक्स है मेरे पास और निफ्टी और बैंक निफ्टी की भी analysis मैंने आपके साथ में शेयर कर दी है। होप आपको ये analysis समझ में आ गई होगी, पसंद आ गई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके फ्रेंड के साथ trading के साथ शेयर कर दीजिए और इसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you very much.